सवाल करना शुरू करो और सवाल हम कर देते हैं अपने समाज से तो भी मिजगाली देता है इभी भक्त लोगों बेटा हुआ है सब जिस समाज के इंटिलेक्चिल क्लास की प्लैंड हत्या हो रहे हैं उस समाज उसमें चुप मौन रहे हमारे दलित नेता सब बढ़ किया लुट एक भी दलित सीम नहीं है क्योंकि इनको खाली पीएम बनने का चस्का लगा हुआ है उनकी विरासत जिन्होंने संभाला उन्होंने गाली बाजों की दलालों की और फ्रॉडों की फौज खरी कर दी सलमानकार दलित का बोट सब को चाहिए लेकिन दलित लीडर नहीं चाहिए जिनको हम अपना राजमितिक शांस्कृतिक शत्रू मानते हैं वो चिंतनवनन करते हैं ठिंकर रखते हैं उनको जूट भी फैलाना होता है तो वाट्सअप इन्वस्टी पे करोडों खर्च करते हैं और हमारे तर्व बाले जो हैं हम लोग अपना जेव से पैसा खर्चा करक लेकिन कभी उनसे फुर्शत नहीं होती कि अरवेंद सुरज यादव तमाम जैसे लोग बैठे जरा चाय पर चड़्चा हो और मन की बात नहीं दिल की बात मन की बात नहीं काम की बात तो हम लोग का एक लंबा एक्सपीरियेंस है तीस साल से ज्यादा से एक्टिविस्ट है चात्र जीवन से ही और कुछ प्रस्ताबना रख देता हूँ इसलिए ज्यादा बेहतर होगा समझने में हम लोग समाज की लड़ाई इंडिविज्वल तरीके से लड़ते हैं सुरज जी से पूछ राता है कितने साल से प्रोमोशन आपका रुका हुआ है बोले 14 साल से मेरा तो छोड़ी दीजे मेरा तो खिसाब किताब अलगी है कितने फायार होंगे कितने हाई कोर्ट सुप्रिम कोर्ट तक भी किसे चल ले हैं विदेश जाने भी पाबंदी है चुट्टी नहीं मिल सकता है प्रोमोशन भी 6-8 साल से मेरा भी रुका हुआ है जबकि कोई रिष्ट नहीं है हमारे निताओं को कभी ये सूचता नहीं है कि उनके समाज के जो इंटिलेक्टुल से जो लगतार सालों भर 24-7 काम करते रहते जिनका लाब उनको राधिक लाब मिलता है इनकी आबाद संसद में उठाएं और प्राइमिस्टर को और सिक्षा मंद्री को घेरें वहा अगर लीडर्स के पास धर्मेंदर जी हमारे दोस्त है पुराने और यकिनान उनको सेकेंड करेंगे कि हम लोग लीडर्स मिलते हैं लेकिन अपने लिए कुछ मांगने नहीं जाते हैं जब भी जाते हैं तो बोलते हैं रोस्टर वाला अंदोलन भारत बंद करना है इस पर सा कर रहे हैं उनके छोटा सोच छोटा अधना सावी आदमी होता है उसके प्रोटेक्शन में सारी काइनात उतर आती है कैसे जीतों कोई तरीका है कास्ट संसर सोशल जस्टिस की बात हो रही है मैं एक आठीलेक अंबेटकर का बार बार पढ़ता हूं और आप सब को पढ़ना चाहिए और क्लैडिटी रखना है तो मैं दिखा देता हूं इसमें ज्यादा चर्चा नहीं करूँगा करोडों की आवादी को नकारने का प्रयास अंबेटकर की राइटिंग है यह अस्परिश्यों के संदर्म में कह रहे थे 1930 के दशक में इसो खाली एक्स्टेंड आप कर चाहिए जिए गाति सब के ऊपर लगो जाएगा के कास्ट सेंसस नहीं करना है मैं यहां सोचल जस्टिस और कास्ट सेंसस के पक्ष में करा है कि मेरा क्रीटिकल नजरिया है कि इसको आप पढ़ लिजे पूरा एस्पस्ट क्लियर हो जागा कि कास्ट संसस नहीं करना मतलब करोडों की आवादी के अस्तित्व को नकारने का ही प्रयास है और देखें लिला मैं सोचता भी हूँ थोड़ा कभी कभी कास्ट संसस को लेकर कालेलकर साहब की बहुत आलोचना करते हैं सुरदी लेकिन मैं समझता हूँ कालेलकर साहब बहुत इमांदार आदमीत है उन्हों जो findings की वो सही findings की तभी न उन्हें न कहा इमानदारी से कि मैं इसे सहमत नहीं हूँ अगर आज उन्हीं के समुधाय के लोगर कास census करें कास census कमिशनर वने तो आज रिपोर्ट में वो घाल मेल कर देंगे लेकिन उन्हों रिपोर्ट में घाल मेल नहीं किया कहा कि मैं सहमत नहीं हूँ कास census को लेकर जो इसका विरोध कर रहे थे उनका नजरिया जो उस समय था 1911 में पूरा हिस्ट्री से में लिखी हुई मैं तीन वार पढ़ चुगा हूँ वही नजरिया उनका आज भी बना हुआ है सेम दलित को लेकर ओवी सी का जो नजरिया उस जमाने में था मोर और लेस वही नजरिया आज भी है लेकिन जो कास सेंस का विरोध करते हैं दिलचास बात ये है कि आज भी वो अपने जाती की संख्या बता रहा है सोचा कभी आपने जो कास सेंस का विरोध कर रहे है वो भी कह रहा है कि हमारी जाती की संख्या इतनी है तो भाई जब कही रहे हो तो सेंस ही करा लो ना फिर विरोध किस बात का ये सुना है कि नहीं हाँ कही पंद्रा परसेंट कही चालिस परसेंट वो भी अपनी जनसंग के परतिसत बता रहे हैं अकरे तब भी हम भी रोज करेंगे अरे भाई आपका जादा होगा जादा ले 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 ना हम लोगों को जो मिला हुआ है वो भी छील ले ले ना कराओ ना अभी सब कटेगरेशन आ गया क्रीमी लेयर भी आ गया मोदी जी कराओ ना सब कटेगरेशन करू ना किलीमी लेयर भी लगाओ ना किसने रोका है फुल फुलेज़ेट मेजरीटी है एंडिये तो है यह बीजेपी नहीं तो एंडिये है किसी ने रोका है नहीं तो यह सब स्टंड चलता है वन नेशन, वन एलेक्शन, सब करो ना, उसके लिए आखड़े लाने पड़ेंगे ना, कहा है आखड़ेंगे, भाई एक बात सुचिए, दलित समुधाय के लोग, अम बेटकर को दिखिए, OVC recommendation डाला, 340, OVC issue पर resign भी किया, there were four main reasons for his resignation, and one of the reasons was the OVC commission, मंडल कमिशन वाले movement में काशिटाम भी active थे, अभी caste census में पूरी दलित समुधाय active है, social justice OVC लागू हो, OVC समुधाय भी उसमें शामिल है, लेकिन SCST का caste census करना जो mandatory था हर 10 साल पर होना था, वो नहीं हो रहा है, इस पे किसी नेता की आवाज सुने, भाई जो होना है देखा जागा लिए इनकी तो पहले करो, कि the most deprived, marginalized section of the society, schedule caste and schedule tribe, उसका भी mandatory भी नहीं हो रहा हमोदी जी नहीं कर रहे है, वो फशा कर रखे हुए, मुझे लगता कहीं पेज फशा हुआ है, उसका भी तो करते हैं, आपने इसे आवाज उठा ही लिखा, कि schedule का schedule drive का करो, संसद में आवाज उठी, नहीं उठी है, दलित नेता भी नहीं उठा रहे है, दलित लोग तो सब की लड़ाई लड़ रहा है, अब डुक डुकी बजा जा रहा है हर जगा, उनके हगमारी हो रहा है, संसस नहीं हो रहा है, इसमें कोई सवाल नहीं है, बहरार, बिहार में कास्ट सरवे हुआ, और मुझे समाच से समस्या है, खाली नेताओं से बाक छोड़ दिए सुरज, मैं आपसे आंशिक समती है, जितने दली तांदोलन अभी हुए हैं, नेता के ओर्डर का आदेश कर रहा था, आप रोस्टर के आंदोलन में थे, लक्षमन था, अर्वीन तमाम लोग थे, हमने नेता के आदेश का इंतजार किया, जागरित समाच कभी लेता के ओर्डर का इंतजार करता है, किसी नेता के ओर्डर का, किसी नेता इंतजार किया, कि नेता बोलेगा, तब हम सड़क पर उतरेंगी, अरे असली बहुत संचक्त हैं, यहां ओवी से समाज है, रफ डेटा भी है तो बावन परसंट है, और बावन परसंट होने के बाग, अगर आप सेंसस नहीं करा पा रहे हो, एनेस पा रहे हो, निर्जिकरन नहीं नोक रहे हो, तो कहे का बाप कर रहे हो फिर, गुद्गुदी वला भाषन भी देंगे न, बड़ा खुश तो जाओ, जाकर रात में सोग सब अच्छा से, धर्मेंदर जी टिकट दिलवाएंगे अब अगली बावन परसंट, पचसतर परसंट, पता नहीं कैसे कह रहे हो, लेकि लड़ नहीं रहे हो न, सिस्टम जान रहा है कि कायर है, इस संघर्ष नहीं करेगा आपने लिए, कोई दूसरा ला के इसको देगा, तब देव न, देव न, मुझे देव, लड़े है कोई, जिस समय हम बेट कर कह रहे था हूं, 1932 में, कि आप लोग अपने लिए प्रितक निर्वाचन शेत्र मांगो, आप कह रहे था नहीं, मुझे वंटचेवल वाले में ही डालो, क्योंकि सबसे आसान तरीका था, कि आप लड़ के लाए, ओं भी सेयर ले ले लेंगे, वो कह रहे थे, कि अलग से मांगो, हम लोग सपोर्ट करेंगे, ये लड़ाई उसी समय खतम हो गई रहती, लेकिन वहाँ जो जो इस्तिती थी, आज भी मैं वही समझता हूं, सबसे पहले, वही समय आगे बढ़ता है, जो सबसे most, जो backward है, उसकी लड़ाई लड़ता है, फिरी में आरक्षन मिला आपको, कोई आप सड़क पे कोई कुरवानी हुई, कोई लड़ाई लड़े है, वीपी सिंग, अरजून सिंग, उनका समाज तो उनको भूली गया, हम भी भूल गए, ये ऐसा एसान फ्रामोस समाज हम, कितने लोग अरजून सिंग की जहिंती मनाते हम सुरजी मिलते थे, जब एचाड़ी मिनिस्टर थे, लगातार की सर, ये वला किजिए, मनाते हैं, कोई कल्चर नहीं है, संसकार नहीं है, खाली नंबर से हम पूलाई है, सौरी, भेड़ बक्री कभी साचक हुकमरान नहीं बनता, हुकमरान बनने के लिए, यहां ब्रहमन क चेंद्र बिन्दू है, भाषन और बड़ा हुआ है, कि शिक्षा जरूरी नहीं है, रूलिंग क्लास बनने के लिए, उच शिक्षा जरूरी है, कोई फोकस है, आप लोग तो प्रोफेसर लोगों प्रोटेक्ट नहीं कर पाते हो, अपने बच्चों को क्या उक्सवर्ट से पीएजडी करवाऊगे, गंभीर सवाल छोड़ रहा हूं, दूसरा तो दूप पॉइंट अब मुझे लगता है, टाइम हो गया, बता दे ना भाई किदर है, क्या OBC समाज में अभी कास सर्वे हुआ है, मैं बिहार से आता हूं, ठेट बिहारी हूं, इतियास पढ़ाता हू कि अपक हो और मुझे अपनी अस्मीता पर हर तरह की अस्मीता पे गर्व होए, हरत तरह की अस्मीता पर, कास्टत सर्वे हुए, सेंसस नही वा हुए, अब देखिये हमारे समाज की अंड़स्टाइडणि, सब जात का नमबर आ गया, सारी की दिल्चस्पी, यहां भी घित पॉलिटिकल रिपर्जेंटेशन पर है यह जाती को मिला था जमात को कम्यूटी को मिला था अगर जातियों के हिसाब से हम अगर सब को टिकट देने लगे तो अकलेज जी के पास भी टिकट कम पढ़ जाएगा तेजस्वी आदव के पास भी कम पढ़ जाएगा राहूल सब्सक्राइब को हाउस में भेजिए एक सक्षम आदमी को भेजिए जो वहां जाकर आर्गुमेंट कर सके आपके हितों के रक्षा कर सके आपके बच्चों के स्कूल इसको फ्यूचर कॉलेज इनवस्टी के रक्षा कर सके ऐसे सब चात कर रहा है कि हमको नेता बनाओ क्या जरूरी है प्रोफेसर भी कर रहा है कि हमको ठीकर दो आप लिए अब इस्टॉरियन बनों कहां इस्टॉरियन बताए कहां इस्टॉरियन है और बने बता तो कितने सोचियोलाजिस्ट पितने साइंटिस्ट तो सब को इस समाज में यह भूक है कि हमें बिलियनायर बनना है देश के इकॉनमी में इसके शेयर मार्केट में मेरी हिस्तेदारी चाहिए जिसको तेको टिकट मांगने के चक्र में लगा हूँ है और यह बात आरे से बीजेबी बहुत बढ़िया तरीकियों समझता है वो लाशन नहीं दिये समाझवादी पार्टी से तुम ही दर राज़ा हम दे देते हैं तुर्णत ओबर नाइटी तसे दोर हो जाता है और मैं समझता हूं कि पॉलिटिकल क्लास वो खासतर हम लोगे क्लास हमारे जो नेता हैं उनको एक थर्मामेटर रखना चाहिए कि वाकाई सेकुलर है कि नहीं कि पॉलिटिकल से कुलर है आरे से पीजेपिक आदमी लाकि आप चुनाव लड़वा रहा है उमिद करो ही मांदारी से कास सेंसर्स और इ यहीं काम होता है वे डियंजा शिर्माली का इस रहा शाहिदमिंगा इस्टोइट रहा सुमिश सरकार को सुना तमाम बड़े स्कॉलर को सुना तो पढ़ा भी चुका हूँ एक चीज़ सिखाया सब लोग लोग है कि क्वेश्चन एवरिधिंग सवाल करना शुरू करो और सब लीटरेट अनपड़ बनेंगे और जो जितने चंदा मिलता है न सरकारी बाभू लोग देता है उस सरकारी बाभू लोग चंदा देने वाला क्लासी खतम हो जागा लेते रहना तालीव जाते रहना क्योंकि पीड़ा दर्द हम जानते हैं अगर मैं कुछ ना बोलूं सिर का नुकत है लेकिन यह पूरा पैन इतना थ्रेट इतना केसे किसके लिए उठाय दा रहा है मेरी की लड़ाई है सुरजी की जमीन की लड़ाई है उड़ाई में लख्ष मन्जाद हो गया बहार यह कब आप समझेंगे जिस समाज के इंट्टिलेक्चियल क्लास की प्लान हथ क्या हो रहे हैं और समाज उसमें चुप मौन रहे रूलिंग क्लास मौन रहे जब मेरी गिरफतारी होते दिग्वजा सिंगा पहला ट्वीट आता है हमारे दलीत नेता सब बैट किया लुटियन जोन में एसी में रहने कियादा था खाके नमराम से भात मचली खाके सुझा हुआ था कि आप सिंबोलिजम सिखिए आरे सरस से शिडूल ट्राइब की पॉपलेशन सारे साथ परसेंट है और कोई हल्चल नहीं हुआ आमके समाध में कोई ब्रहमन ठाकूर कायस्त बनिया हल्चल नहीं किया तो उसको पता है रूलिंग एलीट है क्लास है उसको पता है किसको शेयर मार्के में लाग करोड रूपया इधर से उदर करना है किसको क्या करना है तो नेता किसी को बना दो एजंडा हमारा चलेगा और हमारे यहां सब कहता है हमको नेता बनाओ आज इस देश में एक भी दलिट सीम है एक भी एक नाम बताइए मुझे एक भी दलिट सीम नहीं क्योंकि इनको खाली पीएम बनने का चस्का लगा हुआ है के निसिर्ड चिन्हों इन्होंने बहुजन समाज पंफा रहा है तु arrive के रहा हूं a यह सुझ समय रहां तो एक्स्पलेंऽ भी करता यह उनकी विरासत जन्हों ने समहला उनकी विरात जोने सम्भाला उन्होंने सम्भाला कि में बहु livre RPG और और फ्राउडों की फौज खरी कर दी उनको सामती डिस्कोर्स करना संभाद करना नहीं आदा सोसल मीडिया पर जाकर देख लिए राहूल सामपाल भी है इदा अड़े वही हुआ एक कभी अमबेडकर ने एक लाइन भी कहीं लिखा हो कि हम इस देश के बहुत संक्यक है आप मुझे ले के दिखा देना उस दिन मैं यहाँ दिल्ली छोड़कर चला जाओ बोलो रेपिटेटली यह वाज राइटिंग यह वाज सेंग वी आर माइनरीटी इन नाशनल लाइफ अब मना करो कि यार बारगेनिंग करो एजंडा सेट करो जिसे हम बेड़कर करते थे नहीं हम वपी है मनाओ रात बल जाल बजाता है सपने में एक भी सीम नहीं आज नोजवानों जर आप पढ़ो लिखो तर आप पढ़ो के तो संबाद करो सब्सक्राइब करना नहीं आता है लिखना नहीं आता है और करें सेंसर कर आओ तक्या हो जागा सब्सक्राइब कर आपके अंदर नहीं है आप खुद एस पेस एक दूसरे को आप नहीं दे सकते हो इतने पार्टीज हैं कॉंग्रेस पार्टी ने कुछ दली सीम बनाए होंगे पहले लेकिन पांच साल कोई पूरा नहीं कर पा एक्सेप्ट बहन जी उतर प्रदेश में तो इतने जगा चुना हो रहे हैं मुसलमान का दलित का वोट पर को चाहिए लेकिन दलित लीडर नहीं चाहिए मुसलमान लीडर नहीं चाहिए कहीं डेप्टी सीम भी एक मुसलमान नहीं क्या बिडियाने खिलाओंगा न तो इस क्यूं सिर्फ वोट हमें हैं और सारे राइट्स जा रहे हैं नेता बहुत हो रहे हैं हमारे आंदोलन बहुत हो रहे हैं संगटन बहुत कुल रहे हैं अज सारे राइट्स ग्रैजूली खतम हो रहे हैं उस पर कोई भारत बंद नहीं में स्कॉलर्शिब नहीं यह था जिछशल जश्टिस के छेंपियन है थोजार 16प संप्रटbig Ka Jakarta उनको तो बञदे सिखा लगू करना चाहिए था भड़ाना चाहिए था फॉर पान स्कॉरस्ट लाना चाहिए था तो तो ऐसे सोशल दस्टिस के लीडर होंगे हमारे अधर जितन नाम माझी लटकंपू लीडर लटकला तक गईला बिटा कभी इधर तक अधर कभी उधर आप कह रहे हैं कि सब कर्टिक्राइशन एक दिन उनके साथ मैं मंच में था आप दो मेंट बोल लेता हूं भाई ठैट जा अभी इंजन करम हुआ है कि भूले हमारा खा गया खा गया अमने हां बरगर था खा गया है अले आप सीएम रहें आप अपने समुदाय के लिए आप अभी कैबिनेट मिनिस्टर है चुनावती हमारी अपने समुदाय के लिए एक इंगलिश मीडियम सौ बच्चों का तो पढ़ाएंगे नहीं इंगलिश नहीं पढ़ाएंगे स्कूल नहीं खोलेंगे होसल नहीं खोलेंगे अखाली उनका बोट लेके सत्ता में हिरा फिरी करेंगे किराग पासबान केबनेट मिनिस्टर है कितने सवाल उन्होंने मोधी सरकार पर उठाए जो प्रैविडाइशन के सवाल पर सिंबोलिजम बात मत करो कि आरक्षन हम मंत्री छोड़ देंगे आरक्षन ये होगा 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 इसा बोलो मत आरक्षन है कहां पर लिए बताओ मुझे धरमेंदर जी आखड़ा मांगी का इस बार पूरा कंप्लीट तो जैसा नेता उसा फॉलवर है हम इस दलित समाथ जो पुड़ा लुटियन जोन में रहता है फेलोशिप खतम है मामला फ्रीशिप खतम है हमेरे पास रोजपोन आते हैं कि मुझे 20 लाग रुपे की जरूरत है हम लिए मेरे पास रिज़र बैंक ठाड़ जाओ ए ट्यम निकालता हूँ इस सवाल पूछो आरे से बीजबी इमानदारी से उसको खतम करना है फेलोशिप स्कॉलर्शिप इनुवर्स्टी कॉलेज़ वो कर रहा है वोट आर लीजर्स आट दूए इन दी हाउस खाली सीम बना दो पीम बना दो का हो जागो उसे और इस समाज को भी मैं कहना चाहता हूं कि सब लोग टिकट के चक्कर मत पढ़ो कुछ लोग बिजनस में बनो मर्सिटीज में चलो गए अपना प्राइविट जेट रहेगा अन्यता बनो गए मूली मूली चोडी के आरोब में जेल बेदेगा इसा है मुदी सरकार भी है है हो बिजनेस करो बढ़ियां अगदम प्राइविट जेट में उड़ो पुड़ा है लगजरी गारी में रहो एकदम सेवने साव होटल में ले चलो हम लोग भी खाना कि लाओ पाटी उटी करो जो माइंट सेट है कि एकदम स्कॉर्पियम में आगे दो राइफल वाला रहेगा आगे चार पीछे इचे लेगा रहे देखो अंबानी के पीछे कितना बड़ी गाड़ घूमता है तो वह आइडियल नहीं है बिलियनार नहीं बनना है आमर्थ से नहीं बनना है नोबल प्र पांदस में आगे चार राइफल नहीं बनना है